दोस्तो हम मेंसे अधिकतर लोग घुमने फिरने और एडवेंचर के शोकीन होते हैं और जब मान हुआ या मौका मिला नहीं बस ट्रिप पर निकल जाते हैं आज हम आपको ऐसी जगा के बारे में बताने जा रहे हैं जिसे दुनिया की सबसे रहस्य में और खतरनाक जगा माना जाता है यहां जाने का मतलब है अपनी मोद को गले लगाना वैसे तो दुनिया में ऐसी बहुत सारी जगे हैं जहां जाना खतरे से खाली नहीं है लेकिन कहा जाता है कि इस जगा पर जाने के बाद इनसान के बापिस आने की कोई गारंटी नहीं होती है दोस्तो वीडियो को शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लैक जुरूर कर लीजीगा चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं दोस्तो बर्मूडा ट्राइंगल अमेरिका के फ्लोरिडा, प्यूट्रो रिको और बर्मूडा तीनों को जोडने वाला एक ट्राइंगल यानि त्रीकॉन है जहां पहुंचते ही बड़े से बड़े समूदरी जहाज और हवाई जहाज कुछ पल में ही गाइब हो जाते हैं इस ट्राइंगल के पहुंचते ही ना तो जहाज मिलता है ना ही उसके यात्री अट्लांटिक महासागर पर बर्मूडा ट्राइंगल दशकों से लोगों के लिए एक रहस्य बना हुआ है यहां कोई समूदरी जहाज या हवाई जहाज पहुंच जाए तो वो रहस्य में तरीके से गाइब हो जाता है बर्मूडा ट्रेंगल उत्तर अट्लांटिक महासागर में स्थित ब्रिटेन का प्रवासी क्षेत्र है ये स्युक्तराज अमेरिका के पूर्वी तट पर मियामी से महज 1770 किलोमेटर और हैलिफेक्स नोवा स्कोटिया के दक्षिन में 1350 किलोमेटर की दूरी पस्तित है बर्मूडा ट्रेंगल के बारे में सबसे पहले क्रिस्टोफर कोलंबस ने दुनिया को इसकी जानकारी दी थी उन्होंने अपने लेखों में इस तरीकौन में होने वाली गती वीडियों पर जिक्र किया था इस क्षेतर में जहाजों के गाइब होने के कारण पर कई शोद और अध्याइन हुए लेकिन अभी तक स्पष्ट रूप से कुछ पता नहीं चल पाया है बर्मूडा ट्राइंगल में जहाजों के गाइब होने को लेकर बेग्यानिक मौसम को इसका जिम्मेदार बताते हैं दरसल बर्मूडा ट्राइंगल के आसपास की मौसम की काफी बारीकी से स्टड़ी करने के बाद बेग्यानिक दावा कर चुके हैं किस ट्राइंगल के उपर खतनाख हवाईं चलती हैं और उनकी रफतर 170 मील प्रती घंटे रहती है और जब कोई जहाज इस हवा की चिपेट में आ जाता है तो वो अपने संतूलन खो बैठता है जिसके कारण उनका एक्सिडेंट हो जाता है जिहां दोस्तों बाकि ये काफी र